दोस्तों अज़ों कि अभूए अधाब दोस्तों मैं हूँ अम्मेवाजिद आप देख रहे हैं पैगाम टीवी आज की बात में आज हम बात करेंगे 2000 रुपे के नोट की दोस्तों आप सभी तो जानते हैं कि 2016 में इस नोट को हकूमत ने मुतारुफ करवाया था जिसके बात क आप सभी जानते हैं क्योंकि जब ये नोट कोई आदमी किसी दुकान पर ले जाता तो पहले दुकानदार उस नोट को देखकर शदीद तोर पर बरहम हो जाता और उसे बड़े ही खुबसुरत अंदास से देखता उसकी जांच करता उसके बाद चिलर ना होने का बहाना करके ये नोट चलती रही चलती रही चार साल के अर्से में फिर एक मरतबा आरबिय ने इस नोट को बाजार से हटा देने का इलान किया है अब तीस मैं के बाद दो हजार की ये नोट खिस्सा पारी ना बन जाए गी और ये नोट आपको कहीं दिखाई नहीं देगी लेकिन कई तद्खीदें की जाने लगी हैं कहा जाने लगा है कि ये तो एक तमाशा है जो हकूमत गरीब अवाम के साथ एक खेल की तरह खेल रही है दोस्तो माईशत किसी भी मुल्क के लिए रेड की हड़ी होती है इस तरह नोटों का तबादिला करना नोट बंदी कर देना उसके ब रोनुमा हुए हैं अब ये 2000 की नोट का खिसा है क्या ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंद मुहमद आसिफ की ये रिपोर्ट हिंदुस्तान भर में अब 2000 रुपे की नोट पर मुबाहिसे होने लगे हैं यार दोस्त आपस में बात करते हुए एक दूसरे से सवा करने लगे हैं कि अगर इसे बंदी करना था तो फिर शुरू क्यों किया गया वजीर आजम मोदी जी की हुकूमत ने अपनी नौ साला मियाद में सिर्फ लोगों को मुश्किलों में डालने के लावा कुछ नहीं किया लोग परेशान हैं कि 2000 की नोट बाजार में आई गरीब इन नोटों को हाथ में लेने से डरने लगे थे अगर वो नकली निकली तो फिर क्या होगा अभी चार साल का अर्सा भी ना गुजरा था कि अब इस नोट को बंद करने का एलान किया गया है लोग पहले ही परेशान थे नोट बंदी के बाद और परेशान हुए मैं यहां अम नोट को लेकर अजीब और गरीब ख्यालात का लोग इजहार करने लगे हैं 2016 के एक्तिताम में 2000 रुपे के करंसी नोट मतारुफ करवाए गए गए थे तो उस वक्त गोदी मीडिया ने इस नोट बंदी के एगदाम को खुश आइन कहा था और 2000 की नोट जो मोदी हुकूमत क काले धन को खतम करने की बड़ी हिकमत अमली और मास्टर स्ट्रोक के तोर पर हुकूमत की सरहना की गई थी अब लोग इन बातों का मजाख उडाते हुए सोशल मीडिया पर हुकूमत के अलावा आर बी आई को कोस रहे हैं अपना गुसा निकाल रहे हैं है ना ये मोदी जी क कारणामा के उन्होंने अवाम को काम पर लगा दिया और लोग जो एक दूसरे को नहीं जानते वो सोशल मीडिया पर लड़ रहे हैं और मोदी जी अपने हामियों के साथ करनाटक में हुई शिकस्त पर आंसु बहा रहे हैं और बाद अफराद जो नक्खाद भी हैं और दान देश के तहट किये जाने वाला अमल हो सकता है अब यहां गरीब और मतवस्त तबखे को समझ लेने की जरूरत है कि अमीर अफराद यहां हमेशा खुश खुर्रम रहते हैं परेशान अगर कोई होता है तो वो गरीब और मतवस्त तबखा उन्हें जान लेने की जरूरत है कि बार बार मुसीबत उठाने से बहतर है कि अब हुकूमत को ही बदल डालें ताके आने वाले दिरों में हमारा देश नारों और खोकले दाओं में नहीं बलके हकीकत में तरक्की की तरफगाम जन हो जाए ऐसा तभी मुम्किन है जब मुस्तक्बिल में लोग करनाटक जैसे इंत इजिनल दफातिर और दूसरे बेंक 2000 रुपे के नोट के बन ले छोटे नोट 23 मैं से देना शुरू कर देंगे आर बिया ने तमाम बेंकों को आगा किया है कि वो फौरी तोर पर 2000 रुपे के नोट देना बन कर दें सन 2016 में जब देश के वजिर आजम मोदी ने 1500 रुपे के बहतरीन नोटों को रातों रात खतम किया था तो आर बिया ने 16 नोवंबर 2016 से 2000 रुपे के नोट चापना शुरू किये थे रिजर्बेंक अफ इंडिया ने अपने बयान में कहा है कि 2000 रुपे के नोटों को मतारुफ करवाने का मकसद तब पूरा हुआ जब चोटे नोटों की तेदाद पूरी हो गई और वो बड़ी तेदाद में दस्तियाब होने लगे इसलिए 2000 रुपे के नोटों को 2018 से 2021 के दर्मियान प्रिंट करना बंद कर दिया गया 2000 रुपे के नोटों को छोटे नोटों में तबदील करवाने की हद 20,000 रुपे मुकरर की गई है जो एक वक्त में किसी भी बैंक से 23 माई से तबदील करवाए जा सकते हैं 2000 रुपे के नोटों को छोटे नोटों में तबदील करवाने की हद 20,000 रुपे मुकरर की गई है मार्च 2017 से पहले जारी किये गए थे और वो अपनी चार से पांस साला मुद्द कूरी करने के खरीब हैं। 31 मार्च 2018 तक इन बेंकों में नोटों की गर्दिशी कुल वैलू 6.73 लाग करूर रुपे थी जबके 31 मार्च 2023 सिर्फ 10 पिसद नोट गर्दिश में रहने के बाद 3.62 लाग करूर रुपे हो गए हैं। Central Bank का कहना है कि ये नोट transaction के लिए आम तोर पर इस्तेमाल नहीं होता। RBI ने ऐसे ही नोट 2013 से 14 के दोरान खतम कर दिये थे। नई हिदायात के मताविख लोग अपने bank account में 2000 के नोट जमा करा सकते हैं या किसी भी bank branch में जाकर अपने नोट बदल सकते हैं। 23 माई 2023 से 20,000 रूपे तक यानि 2000 के 10 नोट किसी भी bank में एक वक्त में तबदील किया जा सकते हैं। नोट बदलने के लिए कोई जाफी charges या fees नहीं ली जाएगी। RBI ने कहा है कि 30 सितमब 2023 तक 2000 के नोट जमाया तबदील करवाया जा सकते हैं। हाला कि RBI ने ये वाज़े नहीं किया है कि उसके बाद क्या होगा। इमकान है कि RBI इस सिल्सले में नई गाइडलाइन जारी करेगा। तो यहां कहना बस यही है कि RBI और हकुमत दोनों मिलकर देश की अवाम को बेवखूब बनाने में लगे हुए हैं। 2000 की नोट बंद हो रही है तीस तारिक से। जहां पर किती तकलिफ से 2000 की नोट जमा किये हैं। अभी फिर बैंक में डालना है। बैंक में डालने के लिए फिर वो लोग पूछें इतने पैसे कहां से आए आपके पास। वह परिशानी है। सरकार क्यों कर रही हैं समझ भी नहीं आ रहा है। इससे अची तो जो है सरकार हमारी कांगरेस सरकार जो परसुम जो एलेक्शन हुआ करनाटक में वही सरकार यहां पर भी आनी का है तेलंगाना में। पहले नोट बन करें फिर उसके बाद नहीं नोट लगा है। यह क्या है तमाशा है यह कहां से पबलिक इतनी अवाम परिशान है यह नोट के तरफ। खाली लोगों को परिशान करने की चकर में हैं। मोधिम हकुमत हर तरीखे से परिशान करते जा रही है। पूरा मुल्क में कांग्रेस का राज हो। वही सरकार अच्छी है, कांग्रेस सरकार अच्छी है।